उसी तरह का प्रश्ण भी इसमें शामिल हुआ कि क्या हमारे साथ जो बाकी लोग जुड़े होते हैं हमारे परिवार के पती हैं पत्नी हैं तो बच्चे हैं माता पिता हैं या और रिष्टेदार हैं क्या उनके कर्मों का प्रभाव भी किसी जातक पराता है बिल्कुल आप कहते हैं हमारे बच्चा पैदा हुआ अपसे माई तरक्क्य होगी ये आजमी से मैं संबंध मिले मेरी तरक्क्य होगी इसको मैंने जान पचान कर रहा हैं नीचे घुष गया नीचे होगा हुथ और यही कर्मों का एक एक अगेजन हैं जो की प्रक्रती ने बनाया हुआ भगवान ने जिसमें भी बनाया हुआ एक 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 वेजन बनाव आप तोड़ नहीं सकते हैं और ना कोई समस्च सकता है यह हम लोग जो कर रहे हैं शाथ 1% of the entire thing जो भगवान ने बनाया, not even 1%, some millionth of 1% प्रभाव पढ़ता है कोन आधी हमरें से जुड़ रहा है कोन ने जुड़ रहा है, कहीं बारी होता है कि हम जिन्दगी में एक अच्छे नोकर हो सकते हैं, नोकरी कहीं करें तो ज्यादा लाब कर सकते हैं, जैसा आप परामर्श भी देते हैं, लिकिन हम अपना बिजनेस शु एक होता पैसा लगा के पैसा कमाना और पूरा ज्यादा रेस्ट लेना तो वो पत्री के पर डिपेंड करता है आदमी को एक बार देख लेना चाहिए जिए मतलब आप कहते हैं कि जब कारोबार की दुनिया में आदमी प्रवेश करें तो जोतिश का परामर्श लेता है तो उस यह नहीं यह जानना चाहते हैं और इनके फाइनेशल पोजिशन कैसी रहेगी भविश्टे में यह जानना चाहते हैं मंगली हैं मंगली हैं जैसे मंगली कहते हैं लगन में मंगल है तो यह मंगली है जी मिश्टर या मिस्स जो भी आप सुन रहे हैं हमें 1340 आपका लाश डिजिट है आप मंगली है इसकी तस्दीक डॉक्टर साब करते हैं जी दूसरी पूछने चाहते हैं विवा कब होगा और पॉजिशन कैसी रहेगी जिंदगी में विवा इनका अगला साल हो जाएगा विवा आपकी विवा का योग बनता है और हमारी विव आपके लिए बहुत बहुत कामना है एक आर्थिक स्थिति के बारे में तो लगा संकेत पूछना चाहते हैं उसमें संक्षेप में कुछ बता आपके जिंदगी में है कोई प्रशन और आप जानना चाहते हैं कि जोतिश विव ज्यान उसके बारे में क्या माननेता रखता है आपके कुंडली में किस प्रकार के ग्रह हैं किस तरह के योग बनते हैं आपके आर्थिक स्थिति कैसी रहने वाली है बाजार की मंदी के दोर में आप उबरेंगे या डूबेंगे या क्या इस्थितिया आपकी बन सकती है इस सब के बारे में आप जोत्शिय पर आमर्श ले सकते हैं अभी साले दस बजे तक डॉक्टर शंकरर डावल जी हमारे साथ इस्टोडियो में भी दिमान है अपने प्रशन हम से पूछिए हमारे लगते एक चोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद भ्रगुनाली जोतिश में आप सभी का पुनाहारदिक स्वागत मित्रों हमारे साथ हैं डॉक्टर शंकर अडावल आप जोतिश विज्ञान से जुड़े हुए प्रशन हमसे पूछ सकते हैं अपनी जि हमसे संबंद स्थापित करने का अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी यानि एन एडिया दीजे स्पेस जन्म की तिति जन्म का समय जन्म का स्थान आपका सवाल आपका नाम हमें अभी भेजिए 57575 पर आप जो विवरन हमें देते हैं उसके आधार पर आपकी खास जन्म पत्री का बनाई जाती है और इसमें ग्रहों का विश्टेशन करने के बाद आपको बताया जाता है आपका भूत भविश्य और वरतमान हमारे साथ ब्रेक पर जाते समय एक दर्शक टूरी थी पूनम जी दिल्ली से उनको शामिल करते हैं पूनम जी स्वागत है आपक सब्सक्राइब करते हैं पूनम जी है तीस माई उन्निस सो पिचासी को इनका जन्म हुआ है साड़े दस से साड़े ग्यारा बजे रातरी के समय दिल्ली में जन्म हुआ है सवाल क्या पूछना चाहती है आप बहुत ही इमोशनल है पूछियाए आपके सवाल से पहले जवाब रोकसाब दे रहे हैं सुनिए इनको जी आप सवाल क्या आपका सब्सक्राइब कर रहे हैं कि इस साल पक्का आपको अगले साल पक्का आपको लेक्टरेशिप मिल जाएगे इस साल से जून तक आपको मिल जाएगे और कुछ पूछना चाहती है पंदरे बीस दिन की इंतिजार आपकी है फिर आपका टाइम शुरू हो जाता है साथ इस दिसंबर के बारे में डॉक्स आप कहते हैं आपको पूछना चाहती है सार मेरे घरवाले मेरे शादी के बारे में चिंता करते हैं कब तक शादी का योग है सीदे सीदे नहीं पूछ पाई है आप इंडिनेक वे में पूछ रही है कब इनकी विवहा का योग बन रहा है आपके शादी का वैसे योग है 2010 में पूनम जी 2010 में आपके विवहा का योग बन रहा है और घरवाले निश्चित रूप से ठीक ही चिंता करते हैं और इसे पहले आपका जॉब भी लग जाएगा आप लेक्चरर भी बन जाएंगी बहुत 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 शुब काम नहीं है हमारी तरफ से आपके लिए एक और SMS हमें मिला है रोकसा मिनका नाम है मंजू दिल्ली से SMS किया है 18th of July 1986 18 July 1986 समय है 2 बज़कर 45 मिनट रातरी 2.45 एम और प्लेस है चंपावती उत्राँचल 18 July 1986 दो बज़कर 45 मिनट मौर्निंग 2.45 एम और प्लेस है चंपावत उत्राँचल में ये कहती है कि इनका लाच लिजिट है 4553 और नाम है मंजू पूछती है कि इनकी दो बज़कर 45 मिनट दो बज़कर 45 मिनट चंपावत ये पूछती है कि इनका 18 July 1986 इनकी पत्री बहुत कश्ट था है 245 एम और चंपावत में जन्व हुआ है उत्राँचल में समसी इनों ने भेजा है ये कहती है कैरियर हेल्थ और वेल्थ मेरीज और फूचर सब कुछ पूछना चाहती है कि कब मेरे लगन में क्या है और मुझे क्या काम करना चाहिए इनका अगर ये श्पिशुलिटी में ध्यान रखा है भगवान की तरह बहुत अच्छा है मगर हर चीज इनके लाइए जाएगी बहुत कर्षार चड़ाव की लाइफ है और भगवान का ध्यान करिए भगवान की पूजा करिए वह एच्छा बगवान की शरण में जाईए उतार चड़ाव मंजु जी जिन्दगी में लगे ही रहते हैं ऐसा डॉक्स सब गयते हैं लेकिन परमात्मा की श्रण में जब आप जाएंगी तो आपके जिन्दगी में सुख आने शुरू हो